हेलो गाईस सभी का स्वागत है मेरे नदर वीडियो में आज की वीडियो में हम देखने वाले है कि माई इस्टाप में अकाउंट कैसे बनाया जाता है और उसके साथ पैसे कैसे अड़ करते हैं तो सबसे पहले आपको अकाउंट बनाने के लिए अपना माई इस्टाप.in में यहां पर बोल रहा है यूजरम और पासवर्ट अगर आपके पस पहले से अकाउंट है तो यूजरम और पासवर्ट डालकर login कर लेना है अग्रया आपके पस अकाउंट नहीं है तो do not have any account पर से क्लिक करना है उसके उपर क्लिक करने के बाद कुछ इस परकर सा जाब तो यहाँपको नाम डालना है अब आपका नाम है कुछ भी आपका एक सब्सक्राई जाना अपने के बाद कोई साब आपना नाम एंटर करने के बाद यहां पर बोल रहा है अपना नाम एंटर करने के बाद तो उपर के Gmail है मेरी डाल दिया अब यहां पर बोल रहा है WhatsApp तो यह चाहो तो आप अपना WhatsApp नमर दे सकते हो अगर नहीं देना है तो इसको खाली छोड़ जाना है फिर यहां पर पासवर्ड बोल रहा है तो मैं अपने पासवर्ड क्रेट कर लेता हूँ पासवर्ड करेट करने के बाद आपको यहां पे छोटे से box में टीक लगा देना के बाद आको सब्सक्राइब कर लेना है पासवर्ड?. यहां पर देख सकते हो, यहां पर आपका username आ जाएगा, यहां पर total spend आपने कितना balance लगाया है, वो आ जाएगा और total order ला जाएंगे, और यहां पर आपका balance दिखेगा कि total balance, तो अभी मेरा zero balance है, तो चलो मैं सबसे पहले इसमें पैसे add कर देता हूँ, पैसे add कर मुझे यहां पर three dot पर click करना है, three dot पर click करने के बाद मुझे यहां पर add money पर जाना है, add money पर जाने के बाद, यहां पर QR code है, यह QR का मेरको screenshot लेना रहा है, जिसके मैंने screenshot ले लिया, यह आप चाहो तो यह video भी देख सकते हैं, उनका tutorial वीडियो है, screenshot लेने के बाद, आ अभी मैं फोन पर सकरने वाला हूँ, फोन पर open होने के बाद, आपको यहां पर QR पर चले जाना, QR पर जाने के बाद, आपको यहां से select कर लेना है, QR, देख सकते हैं, यहां पर मैरा select हो चुका है, अभी मैं इस website में 100 रुपे add करने वाला हूँ, आप चाहो उतने कर सकते हो, minimum आप 1 रुपे add कर सकते हो, ठीक है, तो यह नहीं है कि आपको 100 रुपे add करना है, जैसे मैंने किया, आप चाहो तो 1 रुपे भी add कर सकते हो, तो अभी मैं 100 रुपे add करने वाला हूँ, देख सकते हो, मेरा payment हो चुका है, अभी payment होने के बाद, यहाँ पर एक option है, view detail, यह view detail पर क्लिक करना है, और यहाँ पर जो लिखा है, transaction ID, transaction ID copy कर लेनी है, अगर paytm से कर रहे हो, तो वहाँ पर order ID आएगा, मैं यहाँ पर नीचे screenshot लगा दूँगा, आप देख लेना, यह copy करने के बाद, आपको उसी page में आ जाना है, website में, website में आने के बाद, यहाँ पर बोल रहा है न, order ID, तो य आपने जितना payment किया था, जैसे कि मैंने भी 100 रुपे payment किया था, मैं 100 रुपे डालके, यहाँ पर verify transaction पर click करूँगा, दिख सकते हो, मेरे successfully पैसे add हो चुके है, create order पर click करके, मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, दिख सकते हो, मेरे successfully पैसे add हो चुके है, अभी आपको order कैसे लग करना है, तो आप यहाँ पर दो option है, एक category और एक service का, तो सबसे पहले आपको जिस भी category service चाहिए, वो select करने है, जैसे कि यह भी मेरे को followers की चाहिए, यहाँ पर आपको category पर click करना है, category पर जैसे ही click करोगे, यहाँ पर मेरे को चाहिए followers, तो follower की service कौन सी है, Instagram follower 365 रिफिल वाल तो यहाँ पर मेरे को click करने के बाद, यहाँ पर दूसरे number पर जो service है, वो service select करनी है, जैसे कि यहाँ पर service है, Instagram follower 365 रिफिल वाली, नून ड्रॉप, 55 रुपीज में आपको 1000 follower मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर लिखा है ना, यह price जो लिखी है, price है 1000 quantity की, और अगर आपको और भी चीज़े चाहिए, तो और भी चीज़े है, जैसे कि like हो गया, follower हो गया, YouTube के subscriber हो गया, watch time हो गया, सब कुछ मिल जाएगा इस website से, यहाँ पर like में दिखा देता हूँ, देखो 3.43 रुपे में आपको like मिल रही है, 1000 like मिल रही है, अभी मैं आपको यहाँ पर कोई से भी link copy करके डालना है, और अगर आपको like चाहिए, तो जीस post पर like चाहिए, उसका link डालना है, जैसे कि अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, इस प्राइस याप लिंक पर डालने के बाद आपको quantity लिखनी है, जैसे कि कितनी quantity चाहिए, तो आपको 1000 quantity चाहिए, तो 100 quantity चाहिए, तो 100 लिख सकते हो, जैसे कि अभी मैंने 1000 quantity लिखा, तो आपको 1000 के quantity का कितना काट रहा है, तीन रूपे काट रहा है, अगर आपको कोई इस website में problem होती है, तो आप यहाँ पे 3.पे क्लिक करके team support ले सकते हो, जैसे कि आपको कोई order लगाया, तो order में कुछ problem हुई है, वदलब start न मैं यहाँ पर order select कर लिया, और यहाँ पर request में मैं करूँगा, मेरे जैसे कि order start नहीं हुआ, तो मैं not started पर click करके, यहाँ पर अपनी order ID की link डाल दूँ, बनलब order ID डालूँगा, जो आपको track order में मिल जाएगी, वो भी आपको दिखा दूँगा, यहाँ पर मैं order ID डालूँग order ID डालने का बाद, यहाँ पर message में लिख दूँगा, not started, कुछ भी यहाँ पर लिख दूँगा, जिसकी मेरे को जिस type की help चाहिए, अगर आपको यहाँ से reply नहीं आता, तो आप यहाँ पर WhatsApp पर जाके इनको message कर सकते हो, यहाँ पर नीचे WhatsApp बटन हैं देख सकते हो, अभी मैं तो इक टिलिक करने के बाद, आपको यहाँ पर अपना order ID दिख जाएगा, जयसे कि यहाँ पर, आपका order ID दिख जाएगा है, यहाँ पर date दिख जाएगी, यहाँ पर link दिख जाएगी, तो आपने kis link पर लगाया है, order वो दिख जाएगी, अभी तो मैंने फिलाल इस Lenk बैस